नमस्कार किसान भायो मारवाडी मंडी भाव में आपका स्वागत है चलिए किसान भायो राजस्तान की आज की बड़ी अनाज मंडियों के ताजया भावों की बात कर लेते हैं सुरुआत कर देते हैं जोदपूर की मंडी से किसान भायो जोदपूर की मंडी में आज मोंग भी के हैं नियोंतम पचपन सो रुपे उच्टम मोंग भी के हैं आठ हजार रुपे मोट भी के हैं पांच हजार से लेके अठावन सो रुपे जोदपूर की मंडी में तारा मिरा भी का है अड़तिस सो पचास रुपे मेती भी क अधिक्तम जोदपूर की मंडी में 5870 रुपे और गमार विका है 3700 रुपे इसब गोल जोदपूर की मंडी में विकी है अधिक्तम 13000 रुपे चना विका है 5100 रुपे और सरसु भी की है उच्छतम 1200 रुपे किसान भायो बाड मेर की बालोतरा मंडी में आज मोंग भी के हैं 6300 से लेके 6500 रुपे परती की उंटल तक और गमार विका है 3850 तक बाड मेर की बालोतरा मंडी में बाजरा विका है 1500 रुपे तक सिक्कर की मंडी में किसान भायो तिल भी के हैं 7800 रुपे तक तारा मिरा भी के ह है 6000 से लेके बंच सट सो रुपए तक सिक्कर की मंदी में didnt भी कि associations calculate किसान भायो पाली की सुमेरपुर मंदी کی बात करें तो यहाँ पर सरसु भीकी है नियूंतम 4800 से लेके उच्छतम 52 रुपे तक मूंग भीके हैं यहाँ पर 5000 से लेके उच्छतम 8500 यानि कि 8500 रुपे तक और गवार भीका है सुमेरपुर की मंडी में 3500 रुपे चना भीका है 5170 रुपे बाजरा भीका है 1650 रुपे और लहसुन की बात करें तो पाली और इसके साथ भीलवाडा यहां पर लहसुन भी का है 10,500 से लेके उच्छतम 11,500 रुपे तक किसान भायो जुन जुन मंडी की बात करें तो यहां जुन जुन की मंडी में मूंग भी के हैं आज निमन कौलिटे के मूंग 6,000 और उच्छतम भी के हैं 7,000 रुपे तक चना बिका है बावन सो मोट बिके हैं जुनजनू की सुरजगड मंडी में पाँच हजार रुपे किसान बायों चुरू की सुजान गड की मंडी की बात करें तो यहाँ पर बाजरा बिका है उच्छितम चौदा सो रुपे आज और मौंग बिके हैं सतावन सो से लेके उच्छितम साथ हजार रुपे तक तिल चुरू की मंडियों में अभी आये नहीं है इसलिए भाव यहाँ पर मिले नहीं है बिकानेर की मंडी की बात करें तो यहाँ पर सरसू बिकी है अधिकतम उनच्छास सो रुपे और तारामिरा बिका है 3700 रुपे बाजरी बिकी है देशी बाजरी 1500 से लेके 1700 रुपे तक गवार बिकानेर की मंडी में बिका है 3725 रुपे तक मूंग यहाँ पर बिके हैं 3800 से लेके उच्छ क्वालिटी के मूंग 7600 रुपे तक बिके हैं और मोट यहाँ पर बिके हैं 5500 से लेके 6000 रुपे तक चना की धेरी यहाँ बिकी है 5100 रुपे इसके साथ ही खाजुवाला की मंडी में मूंग बिके हैं 7800 किसान भायो नोखा की मंडी की बात करें तो नोखा की मंडी में नई वाली मेथी आज बिकी है 5800 से लेके 6100 रुपे तक और यहाँ पर मोट बिके हैं 4800 से लेके 6950 रुपे तक इसके साथ ही किसान भायो नोखा की मंडी में मौंग बिके हैं उन सट सो रुपे से चोहत्तर सो रुपे तक नोखा की मंडी में जीरा बिका है उच्टम बारा हजार रुपे मौंग फली यहां पर आज उच्टम बिकी है सेंताली सो रुपे तक और तिल यहाँ पर विके हैं नोखा की मंडी में 6500 रुपे नोखा की मंडी में किसान भायों देसी बाजरी विकी है 1700 रुपे मतीरा के बीज यहाँ पर विके हैं आज 3500 रुपे और तारामीरा विका है 3500 रुपे नागोर की मंडी की बात करें किसान बायों नागोर की मंडी में जीरा बिका है न्योंतम 10,000 से लेके अधिक्तम 12,500 रुपे इसब गोल नागोर की मंडी में अधिक्तम बिकी है 11,500 रुपे मूंग यहाँ पर नागोर में विके हैं नियूनतम 6,000 और उच्चितम मूंग आज विके हैं 7,900 रुपे मोट अधिक्तम विके हैं 5,000 तिल विके हैं अधिक्तम नागोर की मंडी में 7,000 तारा मिरा विका है 3800 और किसान भायो डीडवाना किसंगड परबत सर मेड़ता इनी मंडियों में लगबग यही भाव रहे हैं 150 का अंतर आपको देखने को मिल सकता है किसान भायो स्री गंगानगर की मंडी की बात करें तो यहाँ पर आज गवार विका है 3720 रुपे सरसुं भिकी है 4921 रुपे मोंग भिके हैं यहाँ पर 5700 से लेके 7715 रुपे तक नर्मा भिका है उच्चितम 5230 रुपे सूरत गड की मंडी में यहाँ पर जो भिके हैं 1100 रुपे गवार भिका है 3690 मोंग भिक्रे है अधिक्तम सुरत गड़ की मंड़ी में 30 Leopard और मोट भिक्रे हैं सुरत गड़ तरें3 30 Leopard बाजरी भिक्रे की इसके साथ ही किसान बायू कोटा की धान मंडी की बात करें तो यहां धान के बाउं में अभी ज्यादा कुछ फरक नजर नहीं आया है इसके से लेकर गारी न किसान बायू बाकी आनाज मंडियों के भी अगर आप भाव जाना चाते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं हमारी कोशिज जरूर रहती है कि हम आप तक सही और सटेक भाव पहुंचाए लेकिन कभी-कभी होता क्या है कि भाव मिल नहीं पाते हैं तो फिलहाल आज हमें राजिस्तान की मंडियों के इतने ही भाव मिले हैं वीडियो को अब लाइक कर दीजे और चैनल पर नए है तो लाल आइकन वाला बटन दबा कर सब्सक्राइब कर लिजे और गंटे का निसान भी दबा लिजे ताकि अगले वीडियो की नोटिपिकेसन आपको सबसे पहले मिले